नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। नीतीश सरकार में पूर्व स्वास्थ्य मंत्री रहे लालू के बड़े लाल Tejpratap Yadav और साथ ही साथ इस बार हसनपुर से जीतकर विधायक की कुर्सी हासिल करने वाले Tejpratap Yadav अब डॉक्टर भी बन चुके हैं। वो इसलिए क्योंकि वो अपनी चाचा की नब्ज टटोल रहे हैं। आपको बता दें कि Tejpratap Yadav लगातार अपने Twitter हैंडल से कई सारी बातें लिखते रहते हैं और इसी कड़ी में आज एक बार फिर से उन्होंने अपने चाचा को बधाई तो दी ही है, लेकिन इसके साथ साथ तंज भी कसा है। उन्होंने ये लिख दिया है कि देखिए किस तरीके से आपकी गर्दन बीजेपी के पैरों तले दबी हुई है, लेकिन फिर भी उस दबी हुई गर्दन से आपने आवाज़ उठाई, इसके लिए मैं आपको बधाई देता हूं, लेकिन आप अपने अंतरात्मा की आवाज़ कब सुनिएगा। आपको बता दें कि कल नीतीश कुमार ने अरुणाचल में जो राजनीतिक घटनाक्रम घटी है उसको लेकर काफी सारी बातें कही और ये कह दिया कि जिसने भी मेरे पीठ में छुरा घोपा है उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि मुझे जबरन सीएम बनाया गया है, मैं सीएम बनने की ख्वाहिश नहीं रखता था, बीजेपी के दबाव में आकर मैं सीएम बना हूं। इसके अलावा Tejpratap Yadav क्या कुछ लिखते हैं, सबसे पहले वो देखिए। Tejpratap Yadav ने अपने Twitter हैंडल से ये लिखा है कि दबी हुई गर्दन से कल सुनी एक आवाज, थोड़ी अंतरात्मा की भी सुन लेते सरकार। इसके अलावा Tejpratap Yadav ने अपनी एक फोटो शेयर की है जिसमें वो माइक पकड़े नजर आ रहे हैं और जनता से बातचीत कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि लगातार राजद की ओर से ये बताया जा रहा है कि वो दोस्ती का हाथ नीतीश कुमार के लिए आगे बढ़ाना चाहते हैं और शायद इसी को लेकर Tejpratap Yadav ने भी ये लिख दिया है कि आप अपनी अंतरात्मा की आवाज़ थोड़ी सुन लीजिए। वो इसलिए क्योंकि लगातार जिस अगर हम 2015 के विधानसभा चुनाव को याद करें तो उस वक्त नीतीश कुमार ने बीजेपी का हाथ थाम लिया था राजद को छोड़कर और ऐसा ही कुछ उनके साथ अरुणाचल प्रदेश में हुआ। बीजेपी के, बीजेपी ने उनके स-, सात विधायकों में से छह को अपने खेमे में ले लिया। उसको लेकर विपक्ष उन पर लगातार निशाने साध रही है और ये भी कहा जा रहा है कि वो एक बार फिर से इतिहास को दोहराया जा रहा है। जिस तरीके से नीतीश कुमार ने राजद के साथ किया था वैसा ही टिट फॉर टैट यानी कि उसी तरह की चीज़ें वहां उनके साथ देखने को मिली है। अब ऐसे में उन्हें अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुननी चाहिए, जैसा उन्होंने 2015 में किया था। ऐसा करते हुए वो राजद के साथ आ जाएं तो बेहतर होगा। इस बात की सलाह लगातार राजद की ओर से दी जा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि आप सतर्क हो जाइए, सचेत हो जाइए, क्योंकि आपके खिलाफ bihar में भी कुछ बड़ा हो सकता है। और इसी को लेकर Tejpratap Yadav ने उनकी नब्ज टटोली है। एक डॉक्टर की तरह उन्हें ये सलाह दे डाली है कि आप अपने अंतरात्मा की आवाज़ थोड़ी सुन लीजिए। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।